गाइस एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, indo china war कब हुआ था, मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएं। तो आप जानते हैं गाइस 1962 का indo china war था, भारत चीन युद्ध हमें देखने को मिला था। और इस साल अक्टूबर में 1962 के भारत चीन युद्ध के 60 वर्ष पूरे होने से पहले आधिकारिक चीनी सैन्य शोधकर्ताओं, ऑफिशियल चाइनीज मिलिट्री रिसर्चर्स ने युद्ध के महत्व और विरासत का पुनः मूल्यांकन करते हुए युद्ध का एक नया इतिहास संकलित किया है। मतलब चाइनीज मिलिट्री रिसर्चर्स जो है गाइस, तो इन्होंने एक नई हिस्ट्री 1962 वॉर की जो है वो कंपाइल करी है। वॉर के सिग्निफिकेंस, वॉर की जो लेगेसी है उसको फिर से रीएक्सेस किया है और इसके बाद भारत और चीन के मध्य संबंध में मौजूदा तनाव के बीच 1962 के युद्ध पर चर्चा जो है वो फिर से शुरू हो गई है। तो 1962 के युद्ध जो हुआ था, indo china war जो हुआ था, तो ये फिर से जो है वो अब पिक्चर में आ रहा है, हाईलाइट हो रहा है इसके 60 इयर्स पूरे होने के बाद, राइट। और आपको बता दें गाइस कि 1962 के युद्ध की पिछली सालगिरहों को चीन में केवल मामूली ध्यान और भारत की तुलना में बहुत कम ध्यान दिया जाता था। मतलब कि जिस प्रकार से इंडिया जो है वो 1962 वॉर पर फोकस करती थी, अटेंशन देती थी, उसको याद करती थी 1962 के वॉर को, तो उस तरीके से चाइना नहीं करता था। चाइना बोलता था बस ये मामूली सा युद्ध है, राइट। और कुछ चीनी सैन्य विद्वान इसे अतीत में हुए भारत के साथ हुए भूले बिसरे युद्ध के रूप में मानते रहे हैं। तो काफी सारे चाइनीज मिलिट्री स्कॉलर्स हैं, वो ये देखते हैं कि पास्ट में एक, मतलब एक प्रकार से ऐसा युद्ध था चाइना का इंडिया के साथ जो कि अब भूला जा चुका है, राइट। मतलब कि मतलब सार ये है कि चाइना जो है वो इंडो चाइनीज वॉर जो 1962 का हुआ था उसको बिल्कुल भी महत्व नहीं देता था, उसको इग्नोर करता था, बोलता था यार यार एक भूला भटका एक युद्ध था जो भारत के साथ हुआ था। लेकिन अब इस नजरिए में परिवर्तन हो रहा है। अप्रैल 2020 में शुरू होने वाले वास्तविक नियंत्रण रेखा संकट, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का जो क्राइसिस शुरू हुआ था अप्रैल 2020 में, और विशेष रूप से 15 जून 2020 को गलवान घाटी में संघर्ष के बाद 1962 के युद्ध पर नए सिरे से ध्यान दिया जा रहा है। तो अभी रिसेंट पास्ट में आप गाइस जानते हैं कि लद्दाख के अंदर स्टैंड ऑफ हम लोग को देखने को मिला था, आपस में हमारी आर्मी और चाइनीज आर्मी एक दूसरे के सामने जो है वो खड़ी हो गई थी, राइट। टेंशन जो है वो शुरू हो गई थी। तो इस टेंशन के दौरान दोबारा से अब याद किया जा रहा है 1962 वॉर को। और आर्टिकल में एक चीज और बहुत इंपॉर्टेंट मेंशन की गई है कि एक्चुअली हुआ यह था कि अतीत में भारत और चीन के संबंधों का सामान्यीकरण 1962 के युद्ध को अधिक महत्व नहीं दिए जाने की वजह से था। मतलब आर्टिकल में यह चीज मेंशन की जा रही है कि इंडिया और चाइना ने indo china war 1962 का जो वॉर हुआ था तो उसको ज्यादा महत्व नहीं दिया था, ज्यादा उसको जो है वो आप कह सकते हैं कि गंभीरता से नहीं जो है वो देखा था, राइट। तो इसके कारण से चाइना और इंडिया के बीच में युद्ध के बाद संबंध नॉर्मल थे।
बट अभी टेंशन फिर से आ रही है क्योंकि 1962 का जो युद्ध था और जो सीमा विवाद था, बॉर्डर इश्यूज था, उसको दोबारा से हाईलाइट किया जा रहा है, उस पर दोबारा से विचार किया जा रहा है, उस पर दोबारा से रुचि ली जा रही है, इसलिए इंडो चाइना के जो संबंध है वो अब फिर से खराब हो रहे हैं। तो ये चीज यहाँ पर आर्टिकल के अंदर बताई गई है। और आपको बता दें 20 अक्टूबर 1962 को लद्दाख और मैकमोहन रेखा दोनों जगह पर चीनी हमलों के साथ भारत चीन युद्ध शुरू हुआ था और एक महीने तक लड़ाई जारी रहने के बाद चीन द्वारा युद्ध विराम यानी कि सीज फायर जो है वो उसकी घोषणा के साथ युद्ध को समाप्त कर दिया गया था। तो 20 अक्टूबर 1962 ये डेट थी जिस समय indo china war जो है वो शुरू हुआ था। तो ये प्रीलिम्स के लिए थोड़ा सा ध्यान में रखना। और हिमालयी क्षेत्र में सीमा विवाद, हिमालय एरियाज पे जो बॉर्डर डिस्प्यूट जो है, इस युद्ध का प्रमुख बहाना था। बॉर्डर डिस्प्यूट, हिमालय एरियाज पर जो बॉर्डर डिस्प्यूट था, यही चीज थी जिसके कारण ये युद्ध जो है वो शुरू हुआ। और चीन द्वारा लद्दाख, कश्मीर में अस्काई चिन क्षेत्र और अरुणाचल प्रदेश में तवांग क्षेत्र पर अपना दावा किया गया था। तो चाइना ने तीन एरियाज पर अपना जो है वो क्लेम किया था, अरुणाचल प्रदेश का तवांग क्षेत्र, अस्काई चिन वाला एरिया कश्मीर का, राइट, और लद्दाख वाले एरिया पर चाइना ने अपना क्लेम जो है वो रखा था। और अभी एट प्रेजेंट जो टेंशन जो बढ़ी थी वो आपको याद आ होगा, पैंगोंग सो लेक पर टेंशन बढ़ी थी। फिंगर्स याद है आपको, पैंगोंग सो लेक की फिंगर्स, जिसको हमने कई बार डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो फिर से बॉर्डर डिस्प्यूट्स हम लोग को देखने को मिल रहा है, टेंशन अलग-अलग जगह पर फिर से जो है वो चाइना और इंडिया के बीच में शुरू हो गई। तो ये बॉर्डर टेंशन को देखते सही थी फिर से 1962 का ये जो युद्ध है उस पर फिर से विचार किया जा रहा है। तो इसलिए कह रहे हैं कि 1962 का जो युद्ध था उस पर जो वापस से विचार किया जा रहा है, इसके कारण से फिर से इंडिया और चाइना के बीच में टेंशन जो है वो क्रिएट हो रही है। तो ये एक छोटा सा आर्टिकल था, बट इसमें आपको मेनली ध्यान में रखना है 1962 वॉर के 60 इयर्स कंप्लीट हो गए हैं और 1962 का indo china war के बारे में थोड़ा सा आइडिया रखिएगा आप। और इससे रिलेटेड कुछ आपको अगर फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएँ। फिर आगे चल के कोई article specifically indo china war से रिलेटेड आता है तो हम पूरी हिस्ट्री बैकग्राउंड में और हर एक चीज डिटेल में जो है वो कवर करेंगे। अभी के लिए जितनी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी है that is more than sufficient, right.